Hello, my name is Monalisa and you are watching Desiments, जहाँ पे मैं शेयर करती हूँ स्किन और health related tips and tricks. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है facial oil. जब भी बात एक प्रॉपर स्किन केयर रूटीन की होती है तो facial oil बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल है, स्पेशली इन विंटर सीजन जब हमारा स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई होने लगता है। facial oil से सिर्फ हमारे डार्क स्पॉट या पिगमेंटेशन रिड्यूस नहीं होती है, हमारे स्किन को ब्राइटन करने में, हमारे स्किन इलास्टिसिटी को और भी ज़्यादा इम्प्रूव करने में भी facial oil बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है।
वीडियो शुरू करने के पहले अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना।
तो facial oil को अप्लाई करने का जो सीक्वेंस है वो है कुछ इस तरह।
क्लींजिंग टोनिंग के बाद सबसे पहले face serum, then moisturiser and then facial oil.
आप facial oil को अपने मॉइस्चराइजर के साथ मिक्स करके भी अप्लाई कर सकते हो।
मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने के बाद मैं ये facial oil यूज़ करूँगी जो कि होममेड है। Three to four drops enough है। ऐसे डैप डैप करके आपको अप्लाई करना है, आपको बहुत ज़्यादा रब नहीं करना है स्किन पे। मॉर्निंग में नहाने के बाद और रात में सोने के पहले इसको अप्लाई करना है। आप देख सकते हो इसका ग्लोइंग इफेक्ट।
और अभी मैं शेयर करने वाली हूँ मेरा होममेड facial oil जो स्किन को रिपेयर करने में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। ये मेरा खुद का tried_n_tested है, तो रिजल्ट को लेके नो वरी। और इस जगह पे मैं एक बात बता दूँ, जिसके स्किन पे बहुत ही ज़्यादा एक्टिव एक्ने है वो इस ऑयल को यूज़ ना करें।
सबसे पहले मैं ले रही हूँ कोकोनट ऑयल अराउंड 75 एम एल। इसके बाद मैं ले लूँगी pure almond oil around two tablespoon और दोनों ऑयल को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसके बाद मैं ले लूँगी रॉ टर्मरिक जो मार्केट में इजीली अवेलेबल है, पर अगर आपको ना मिले तो आप वाइल्ड टर्मरिक पाउडर यूज़ कर सकते हो। पर मेक श्योर आप कुकिंग वाला टर्मरिक यूज़ मत करो क्योंकि वो कुकिंग के लिए है, हमारे फेस के लिए नहीं। बाद मैं ले रही हूँ आंवला जो कि इजीली मार्केट में अवेलेबल है। आपको इसमें फ्रेश आंवला ही यूज़ करना है। ये जनरली विंटर के लिए है तो विंटर में आंवला इजीली अवेलेबल होती है, तो आप इसमें फ्रेश आंवला ही यूज़ कीजिए। इसके बाद एक पॉट में मैं ऐसे पानी बॉईल करने रखूँगी। जैसे ही थोड़ा बॉयल आने लगे तब मैं उस ऑयल मिक्सचर को ऐसे प्लेस कर दूँगी। ऑयल को कभी भी डायरेक्टली हीट नहीं करना चाहिए। एक्सेस हीट से इसका जो गुड प्रॉपर्टीज़ होती है ना वो डिस्ट्रॉय हो जाती है। मैंने काफ़ी लोगों को देखा वो डायरेक्टली गैस पे ऐसे ही ऑयल को हीट करते हैं, पर ऐसे नहीं करना है। और जब ये ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए तब मैं इसमें ऐड करूँगी around half tablespoon grated raw turmeric और वन टेबलस्पून आंवला जो कि ग्रेटेड है।
और इसको हल्का सा गर्म कर लूँगी। बहुत ज़्यादा इसको बॉईल नहीं करना है, हल्का सा जस्ट गर्म करना है। और around thirty to forty seconds enough है। टर्मरिक, जिसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ के साथ साथ है एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़, जो हमारे स्किन के ऊपर एकदम मिरेकल जैसे काम करते हैं। स्किन को रेडिएंट रखने में ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। और इसमें है आंवला, जो कि विटामिन सी का भरपूर भंडार है, जो हमारे स्किन को ब्राइट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसके बाद कहानी में एंट्री होती है सैफरॉन की, जो कि स्किन लाइटनिंग में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। Around eight to ten stand saffron मैंने इसमें ऐड किया, आप चाहो तो थोड़ा ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हो। और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और इसको ऐसे ही ठंडा होने के लिए रख दूँगी around one hour. After one hour मैं इसको स्टेन कर लूँगी। इस ऑयल से सिर्फ डार्क स्पॉट या पिगमेंटेशन ही रिड्यूस नहीं होगी, हमारे जो फाइन लाइन्स है, रिंकल्स है, वो भी काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। एक ब्राइट glowing skin आप इस ऑयल से एक्सपेक्ट कर ही सकते हो और आपकी जो स्किन टोन है वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव होगी। और स्टेन करने के बाद आप ये बचा हुआ हिस्से में थोड़ा सा राइस फ्लोर ऐड करके एज अ स्क्रब यूज़ कर सकते हो। और हमारा जो facial oil है वो बिल्कुल रेडी है यूज़ करने के लिए। और अगर आप चाहो तो आप इस ऑयल को बॉडी पे भी अप्लाई कर सकते हो।